Hrithik रोशन की फाइटर ने हॉलीवुड फिल्मों को पछाड़ा, बनी दुनिया की टॉप फिल्म, पहुंची 200 करोड़ पार। पठान के बाद डायरेक्टर सिद्धार्थ आनंद का जलवा एक बार फिर से नजर आ रहा है। सिद्धार्थ की नई फिल्म ऋतिक रोशन और दीपिका पादुकोण स्टारर फाइटर एक बार फिर से धमाके कर रही है। पहले दिन उम्मीद से धीमी शुरुआत करने वाली फाइटर ने दूसरे दिन से ऐसी रफ्तार पकड़ी कि इसका वीकेंड कलेक्शन बहुत दमदार हो गया। भारत में ऋतिक की फिल्म ने पहले वीकेंड में 120 करोड़ रुपए से ज्यादा कलेक्शन कर लिया है। गुरुवार को रिलीज हुई फाइटर ने पहले दिन की धीमी शुरुआत के बाद शुक्रवार से दमदार कलेक्शन करना शुरू किया और अब तक बॉक्स ऑफिस पर चार ठोस कमाई वाले दिन देख चुकी है। ऋतिक दीपिका की फिल्म सिर्फ भारत में ही कमाल नहीं कर रही, बल्कि इंटरनेशनल मार्केट में भी फिल्म ने एक बड़ा कमाल किया है। बीते वीकेंड ऋतिक की film world wide box office पर दुनिया की सबसे बड़ी फिल्म भी रही। वर्ल्ड वाइड बॉक्स ऑफिस पर फाइटर की धाक। ऋतिक रोशन और दीपिका पादुकोण की फिल्म फाइटर ने पहले वीकेंड में हॉलीवुड की कई फिल्मों को पीछे छोड़ दिया। वर्ल्ड वाइड बॉक्स ऑफिस पर ये फिल्म बीते वीकेंड की सबसे बड़ी फिल्म रही।